कक्षा 10 के सभी विद्यार्थियों का मैं मेरे YouTube channel English by Umesh Guru पर स्वागत करता हूँ और ऐसी आशा करता हूँ कि आप सभी ने मेरे channel English by Umesh Guru को सब्सक्राइब कर लिया है, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद ही आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को ओपन कर पाओगे और प्लेलिस्ट ओपन करते ही आप देखोगे कि कक्षा 10 का एक फॉर्मेट बना रखा है मैंने। उस कक्षा 10 के कॉलम में आपको गोल्डन रेज बुक के चार लेसन मिलेंगे, आपकी गोल्डन रेज बुक की पोएम्स मिलेंगी, उन पोएम्स की एक्सप्लेनेशन मिलेगी, करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब्स और टेंस जो चार नंबर के हैं वो भी आपको मिलेंगे, मॉडल्स जो दो नंबर के हैं वो भी आपको वहाँ पे मिलेंगे, एक्टिव पैसिव दो नंबर के हैं वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे, और क्लॉज जो कि तीन नंबर के हैं आपके सिलेबस में, उसमें से मैंने रिलेटिव क्लॉज को सॉल्व करवा दिया है। ये लेसन पांचवा लेसन कंप्लीट होने के बाद मैं एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन जो है आपके सिलेबस में उसको मैं सॉल्व करवाऊंगा। अतः आप मेरे YouTube channel English by Umesh Guru को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद प्लेलिस्ट ओपन करके कक्षा 10 की पढ़ाई को आप अपने घर से जारी रख सकते हैं। अच्छा, आज का हमारा लेसन है अ हीरो। हीरो, हीरो कहते हैं इसको, हीरो सही उच्चारण नहीं है इसका, हीरो, अ हीरो तो एक नायक। ये हमारी आर के नारायण इंडियन राइटर हैं, उनके द्वारा लिखा हुआ ये लेसन है। इसको हम पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। दो पार्ट्स इसके तैयार करूँगा, ये पहला पार्ट है और दूसरे पार्ट पे फिनिश कर दूँगा। चलिए स्टार्ट करिए। For Swami events took an unexpected turn. Swami के लिए इवेंट्स मीन्स घटना, घटनाओं ने टुक लिया एन अनएक्सपेक्टेड आशा के विपरीत, और टर्न मीन्स घुमाव या बदलाव। स्वामी के लिए घटनाओं ने उसकी आशा के विपरीत मुड़ी या बदलाव लिया। Father looked over the newspaper he was reading under the hall lamp and said, Swami, listen to this. Father looked over the newspaper, पिता ने अखबार के ऊपर से देखा। He was reading, जिस अखबार को वो पढ़ रहा था, तो स्वामी के पिता अखबार पढ़ रहे थे, उस अखबार के ऊपर से देखा। अंडर द हॉल लैंप, और कहाँ पे बैठ के पढ़ रहे थे? हॉल की लैंप के नीचे। एंड सैड, और बोले, स्वामी लिसन टू दिस, स्वामी ये सुनो।
News is to hand off the bravery of a village lad. ये खबर हैंड ऑफ प्रशंसा योग्य है। The bravery of a village lad, गाँव के एक लड़के की बहादुरी की प्रशंसा की खबर है। हु, जो लड़का, while returning home by the jungle path, जो जंगल के रास्ते से घर वापस लौट रहा था, उस लड़के की बहादुरी की कहानी है ये, बहादुरी की खबर है। Came face to face with a tiger, उस लड़के का लौटते हुए आमना सामना हुआ बाघ से। The paragraph described the fight the boy had with the tiger and his flight up a tree where he stayed for half a day till some people came that way and killed the tiger. The paragraph described, उस पैराग्राफ में वर्णन था जो पिता सुना रहे थे अखबार में से, उस पैराग्राफ में वर्णन था the fight the boy had, उस लड़ाई का जो लड़के ने लड़ी थी, विद द टाइगर, बाघ के साथ, एंड हिज फ्लाइट अप, और उस लड़के का चढ़ना और ट्री, एक पेड़ पर, where he stayed for half a day, जहाँ वो आधे दिन उस पेड़ पर बैठा रहा लड़का, टिल, तब तक बैठा रहा, some people came that way, जब तक कुछ लोग उस रास्ते पर नहीं आ गए, एंड किल्ड द टाइगर, और जब तक उन लोगों ने बाघ को नहीं मार दिया वो लड़का बैठा रहा। तो ये खबर पिता ने स्वामी को सुनाई है अखबार में से, और पिता कह रहे हैं कि ये प्रशंसा योग्य खबर है। आफ्टर रीडिंग इट थ्रू, इसको पूरा पढ़ने के बाद, आफ्टर रीडिंग इट थ्रू, पूरा पढ़ने के बाद, father looked at Swami fixedly and asked, पिता ने स्वामी की तरफ फिक्स्डली टकटकी लगा करके देखा और कहा, what do you say to that, इसके बारे में क्या कहते हो तुम, इस घटना के बारे में। स्वामी सेड, स्वामी बोला, I think he must have been a very strong and grown up person, not at all a boy. मैं सोचता हूँ कि वो कोई ताकतवर और grown up, grown up means वयस्क व्यक्ति होना चाहिए, not at all a boy, वो कोई लड़का नहीं होगा जो बाघ से लड़ा और पेड़ पर चढ़ गया। तो स्वामी कहना चाहता है कि वो कोई ताकतवर और वयस्क व्यक्ति है। फाइट अ टाइगर, एक लड़का बाघ से कैसे लड़ सकता है? You think you are wiser than the newspaper, father sneered. पिता ने गुस्से में कहा, व्यंग करते हुए कहा, तुम सोचते हो कि तुम अखबार से ज्यादा बुद्धिमान हो, अखबार में खबर छपी है तो सही है, वो लड़का ही होगा।
A man may have the strength of an elephant and yet be a coward. एक व्यक्ति में हाथी के जैसी ताकत हो सकती है एंड येट और फिर भी बी अ कावर्ड और वो डरपोक हो सकता है। वेयर एज जबकि another may have the strength of a consumptive but if he has courage he can do anything. और दूसरा व्यक्ति कंजप्टिव मीन्स टीबी से पीड़ित हो सकता है, कमजोर हो सकता है। कंजप्टिव जो टीबी से, टीबी की बीमारी से पीड़ित हो, तो टीबी की बीमारी से पीड़ित से मतलब यहाँ कमजोर हो सकता है। दूसरा, जबकि दूसरा व्यक्ति कमजोर हो सकता है, but if he is courage, लेकिन यदि उस व्यक्ति के अंदर साहस है, ही कैन डू एनीथिंग, वो कुछ भी कर सकता है। करेज इज एवरीथिंग, साहस हर प्रत्येक चीज है, साहस ही सब कुछ है। Strength and age are not important, ताकत और उम्र ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। तो स्वामी के पिता समझा रहे हैं करेज इज एवरीथिंग, साहस ही सब कुछ है। Strength and age are not important, ताकत और उम्र कुछ भी नहीं है, ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। स्वामी डिस्प्यूटेड द थियरी, स्वामी ने अपने पिता की इस थियरी का, Swami disputed the theory, स्वामी ने पिता के इस थियरी, इस सिद्धांत का खंडन किया। जब पिता कह रहे हैं कि साहस सब कुछ है, उम्र और आ, ताकत से कोई लेना देना नहीं होता है, ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है ताकत और उम्र, तो स्वामी ने डिस्प्यूट किया, विरोध किया, खंडन किया इस थियोरी का। How can it be father, ये कैसे हो सकता है पिताजी। सपोज, मान लीजिए, कल्पना कीजिए, I have all the courage, कि मेरे अंदर पूरा साहस है। What can I do if a tiger should attack me, मैं क्या कर सकता हूं यदि कोई बाघ मेरे ऊपर आक्रमण करता है तो मैं क्या कर सकता हूं साहस का। तो स्वामी कहना चाहता है कि ताकत होनी चाहिए शरीर के अंदर। तो उसने कहा कि कोई बाघ मुझ पर आक्रमण कर दे तो मैं क्या कर सकता हूं, मान के चलिए मैं खूब साहसी हूं। लीव अलोन स्ट्रेंथ, ताकत की बात छोड़ो। Can you prove you have courage, पिता ने कहा क्या तुम सिद्ध कर सकते हो कि तुम्हारे अंदर साहस है। लेट मी सी, मुझे देखना है। If you can sleep alone tonight in my office room, मैं देखना चाहता हूं if you can sleep alone, sleep alone, कि तुम अकेले सो सकते हो। टुनाइट, आज की रात, इन माय ऑफिस रूम, तुम आज की रात मेरे ऑफिस वाले कमरे में अकेले सो के दिखाओ, मैं देखना चाहता हूं तुम्हारे अंदर साहस है, पिता ने स्वामी से कहा। अ फ्राइटफुल प्रपोजिशन, ये जो प्रस्ताव, प्रपोजिशन मीन्स प्रस्ताव, ये एक भयानक प्रस्ताव। स्वामी थॉट, स्वामी ने सोचा एक भयानक प्रस्ताव है ये, मैं अकेला सो ही नहीं सकता।
He had always slept beside his granny in the passage and any change in this arrangement kept him trembling and awake all night. He had always slept, वो हमेशा सोया था, beside his granny, अपने दादी माँ के पास, इन द पैसेज, गलियारे में, हमेशा गलियारे में सोता था वो अपनी दादी माँ के पास। And any change in this arrangement, और यदि इस सोने में किसी प्रकार का परिवर्तन हो जाए, केप्ट हिम ट्रेम्बलिंग, तो वो कांपता रहता था, एंड वेक ऑल नाइट, और पूरी रात जागता रहता था स्वामी। तो वो दादी के पास सोता था और कभी कभार यदि दादी नहीं होती थी और उसे सोना पड़ जाता था तो रात रात भर कांपता रहता था वो और जागा रहता था। He hoped at first that his father was only joking. शुरुआत में उसने आशा की कि शायद पिता केवल मजाक कर रहे हैं मुझसे अकेले सोने की बात करके। He mumbled weakly, yes, धीमे से, वीकली मीन्स धीमे से और मम्बल्ड मीन्स बुदबुदाया। उसने कहा यस, हाँ सो सकता हूं मैं, अकेला सो सकता हूं। And tried to change the subject, और फिर उस विषय को बदलने की कोशिश की जिस विषय पर बातचीत चल रही थी, उस विषय को बदलने की कोशिश की उसने ये कहकर कि हाँ मैं अकेला सो सकता हूं। He said very loudly and with great deal of enthusiasm, वो जोर से बोला पूरी आवाज में, with great deal of enthusiasm, और बड़े उत्साह के साथ उसने टॉपिक बदलकर बात शुरू की। एंथुसियाज्म इज उत्साह। We are going to admit even elders in our cricket club hereafter, कि we are going to admit, हम प्रवेश दे रहे हैं या हम प्रवेश देंगे, टू इवन एल्डर्स, वयस्क और बड़े लोगों को भी प्रवेश देंगे हम, in our cricket club hereafter, कि आज के बाद हमारे क्रिकेट क्लब में बड़े लोग भी, युवा लोग भी हमारे क्लब में प्रवेश देंगे उनको, वो खेलेंगे हमारे साथ। We are buying brand new bats and balls, हम नए बैट खरीदेंगे, नई बॉल खरीदेंगे। Our captain has asked me to tell you, हमारे कैप्टन ने कहा है कि मैं तुमको ये चीज बता दूं कि हम नए बैट नई बॉल खरीद रहे हैं और हमारे क्लब में अब युवा लोग भी खेलेंगे। We will see about it later, father cut in. पिता ने उसकी बात को बीच में ही काट दिया, इस चीज को हम बाद में देखेंगे, ये क्रिकेट ब्रिकेट की बात बाद में देखेंगे। You must sleep alone hereafter, आज के बाद तुम्हें अकेला सोना है, इस बात पर जोर देकर के कहा उसके पिता ने। Swami realised that the matter had gone beyond his control. Swami ने महसूस किया that the matter had gone beyond his control, कि ये मामला अब उसके नियंत्रण से बाहर चला गया था। पिता उसको अब अकेला ही सो, अकेला ही सोने के लिए बाध्य करेंगे, उसको ऐसा लगा कि अब मामला बिगड़ गया है ये।
फ्रॉम अ चैलेंज, एक चुनौती से, it had become plain command, अब तो ये पिता की एक आज्ञा हो गई है कि अकेले ही सोना है तुमको। He knew his father's tenacity at such moment, इस क्षण वो अपने पिता की दृढ़ निश्चयता को जान गया था। वो जान गया था कि पिता बिल्कुल दृढ़ निश्चयी हो गए हैं, डिटरमिन्ड हो गए हैं, मुझे अकेले सुला के ही मानेंगे। From the first of next month I will sleep alone father, पिता अगले महीने की एक तारीख से आई विल स्लीप अलोन, मैं अकेला सोऊँगा। No you must do it now, नहीं अभी करना है तुमको, अभी अकेला सोना है। It is disgraceful sleeping beside granny और mother like a baby. It is disgraceful, ये अपमानजनक है, ये एक, अ, बेशर्मी है। स्लीपिंग बिसाइड ग्रैनी की दादी माँ के पास सोना और मदर और माँ के पास सोना, लाइक अ बेबी कि तुम एक बच्चे के जैसे अपनी दादी माँ के पास सोते हो, अपनी माँ के पास सोते हो, ये एक बेशर्मी है, ये, ये अपमानजनक है। You are in the second form, तुम दूसरी अवस्था में हो अपने जीवन की, में बाल्यावस्था में हो तुम, शैशव अवस्था में नहीं हो। शैशव अवस्था होती है जीरो से पांच साल की और पांच से और बारह साल तक की होती है बाल्यावस्था, सेकंड फॉर्म। तो तुम पांच से और बारह साल की उम्र में हो। And I don't at all like the way you are being brought up, और मुझे पसंद नहीं है, पिता बोल रहे हैं मुझे पसंद नहीं है जिस तरह से तुम्हारा यहां पालन पोषण किया जा रहा है घर में। He said and looked at his wife, उसने कहा और अपनी पत्नी की ओर देखा कहते हुए कि तुम्हारा जिस तरह से पालन पोषण लाड़ प्यार तुम्हारे ऊपर दिखाया जा रहा है मुझे ये पसंद नहीं है। पिता ने वो बोला। लुक्ड एट हिज वाइफ, अपनी पत्नी की तरफ देखते हुए, who was rocking the cradle, जो कि पालना हिला रही थी, क्रेडल मीन्स पालना। Why do you look at me while you say it, she asked. पत्नी बोली कि जो, जो तुम ये कह रहे हो, ये कहते हुए तुम मेरी तरफ क्यों देखते हो? I hardly know anything about the boy, मुझे तो इस लड़के के बारे में कुछ ज्यादा पता ही नहीं है। No no no, I don't mean, father said. पिता बोले नहीं नहीं, मेरे कहने का मतलब है, if you mean that your mother is spoiling him, अगर तुम्हारे कहने का मतलब है कि तुम्हारी मां उसे, If you mean that your mother is spoiling him, यदि तुम्हारा कहने का मतलब यह है कि तुम्हारी माँ उसे बिगाड़ रही है, टेल हर सो, तो ऐसा तुम अपनी माँ से कहो, अपने पति से कह रही है कि यदि तुमको लगता है कि तुम्हारी माँ बिगाड़ रही है, इस बच्चे की दादी बिगाड़ रही है, स्वामी की दादी, तो तुम उस, उनसे बात करो। And don't look at me, मेरी तरफ मत देखो। She said and turn away, ऐसा उसने कहा और फिर वो मुड़ गई और चली गई मुड़ करके वहाँ से। Swami's father sat gloomily saying at the news, uh, uh, Swami's father sat gloomily gazing at the newspaper on his lap. स्वामी के पिता उदास होकर बैठ गए, पत्नी डांट के चली गई उसको। तो स्वामी के पिता उदास होकर बैठ गए, gloomily gazing at the newspaper, अखबार की तरफ वो देख रहे थे, ऑन हिज लैप, जो उनकी गोद में रखा हुआ था अखबार। ही प्रेड दैट, स्वामी ने प्रार्थना की कि his father might lift the newspaper once again to his face, कि एक बार उसके पिता अखबार को अपने चेहरे के सामने उठा लें, सो that, जिससे I might slip away to his bed, मैं अपने बिस्तर पर चुपचाप सोने के लिए चला जाऊँ, and fall asleep before he could be called again, और जाकर के सो जाऊँ इससे पहले कि वो मुझे पुकारें, मुझे आवाज लगाएँ, मैं जाकर के सो जाऊँ। तो यहाँ पे वो प्रार्थना कर रहा है कि एक बार पिता अखबार उठा ले अपनी आँखों के सामने, मैं चुपचाप खिसक लूँ यहाँ से और जाकर सो जाऊँ अपनी दादी माँ के पास। As if in answer to the to his prayer father rustled the newspaper, उसकी प्रार्थनाओं का उत्तर मिला जैसे कि मानो, फादर रसल्ड द न्यूज़पेपर, पिता ने सरसराहट की आवाज से अखबार उठाया, and held it up before his face, और अपने चेहरे के सामने उस अखबार को लगा लिया। एंड स्वामी रोज साइलेंटली, और स्वामी चुपचाप खड़ा हुआ। जैसे ही अखबार लगाया पिता ने अपने चेहरे के सामने, स्वामी रोज साइलेंटली, स्वामी चुपचाप खड़ा हुआ, and tiptoed away to his bed in the passage, और बिना आवाज किए हुए, टिपटोड पैर दबा करके चुपचाप शांति से अपने बिस्तर पर चला गया। इन द पैसेज, जो गलियारे में था उसका बिस्तर। Granny was sitting up in her bed, दादी माँ बिस्तर पर बैठी हुई थी, एंड रिमार्क्ड, और उसने कहा दादी माँ ने, boys are you already feeling sleepy, boy are you are you already feeling sleepy, क्या तुमको नींद आ रही है, ऐसा पूछा दादी माँ ने। Don't you want a story, क्या आज तुम कहानी नहीं सुनोगे? Swami made wild gesticulations to silence his granny, Swami ने बहुत इशारे किए, जेस्टिकुलेशंस जेस्चर से बनाए, जेस्चर मीन्स हाव भाव और जेस्टिकुलेशंस इशारे किए स्वामी ने इशारे किए दादी माँ की तरफ। But that good lady saw nothing, लेकिन दादी माँ को कुछ दिखाई नहीं दिया, उसके इशारे समझ में ही नहीं आए दादी माँ को। So Swami threw himself on his bed, इस, इसलिए स्वामी बिस्तर पर लेट गया and pulled the blanket over his face, और जो चद्दर थी या कंबल था उसको ओढ़ लिया आकर के स्वामी ने। ग्रैनी सेड, दादी माँ बोली, Granny said don't cover your face, दादी माँ बोली चेहरे को मत छुपाओ। Are you really very sleepy, क्या वास्तव में तुमको बहुत नींद आ रही है? स्वामी लीन्ड ओवर, स्वामी दादी माँ के ऊपर झुका एंड विस्पर्ड, और धीमे से कहा, please please shut up granny, granny शांत हो जाओ, दादी माँ शांत हो जाओ। डोंट टॉक टू मी, मुझसे बात मत करो। And don't let anyone call me even if the house is on fire, और किसी को भी मुझे आवाज मत लगा, लगाने दो, किसी को भी मुझे आवाज नहीं लगानी है। If the house is in, is on fire, चाहे घर को आग लग जाए लेकिन मुझे कोई आवाज नहीं लगाएगा, मैं सोना चाहता हूं। If I don't sleep at once I shall perhaps die, यदि मैं तुरंत से नहीं सोया तो शायद मैं मर ही जाऊंगा आज, क्योंकि वो अकेला सोना है ना उसको, इसलिए कह रहा है इस बात को। ही टर्न ओवर, उसने करवट बदली, कर्ल, अपने पैरों को मोड़ा, एंड स्नोर्ड, और खर्राटे लेने शुरू किए उसने, अंडर द ब्लैंकेट, कंबल के नीचे कंबल ओढ़कर खर्राटे लेने शुरू किए। और तब तक लिए टिल ही फाउंड, उसको, उसको लगा हिज ब्लैंकेट पुल्ड अवे, कि उसका कंबल खींच लिया है किसी ने आकर के। Father was standing over him, पिता उसके पास खड़े हुए थे। स्वामी गेट अप, स्वामी खड़े हो जाओ, ही सेड, आकर के कहा उसने। He looked like an apparition in the semi darkness of the passage. He looked like, पिता दिखे उसको, लाइक एन अपारिशन, एक भूत के जैसे, in the semi darkness of the passage, उस गलियारे के धुंधले से अंधेरे में, सेमी डार्कनेस, पूर्ण अंधेरा नहीं था, सेमी, उस धुंधले से अंधेरे में उसको पिता एक भूत के जैसे नजर आए। विच वाज लिट, उस गलियारे में थोड़ा सा उजाला था, by a cone of light, प्रकाश की एक रोशनी का, reaching from the hall lamp, और ये रोशनी की किरण आ रही थी हॉल लैंप वाली, हॉल की लैंप से, हॉल में जो लैंप जल रही, जल रही थी उसकी एक किरण इधर आ रही थी।
Swami stirred and groaned, Swami हिला एंड ग्रोन्ड और कराया एज if in sleep, जैसे कि वो नींद में हो। फादर सैड, पिता बोले, गेट अप स्वामी, स्वामी खड़े हो जाओ। Granny pleaded, why do you disturb him? दादी माँ ने उससे कहा अपने बेटे से, क्यों डिस्टर्ब करना चाहते हो इस बच्चे को, सोने दो। Get up Swami, he said for the fourth time, चौथी बार पिता ने कहा स्वामी से, गेट अप, खड़े हो जाओ। चौथी बार कहा है पिता ने कि खड़े हो जाओ। Get up Swami, he said for the fourth time and Swami got up, और स्वामी खड़ा हो गया। Father rolled up his bed, पिता ने उसके बिस्तर को लपेटा, घड़ी की उसकी। Took it under his arm, अपनी कांख में लगाया उस बिस्तर को, एंड सैड, और स्वामी से बोला, कम विद मी, मेरे साथ आओ। Swami looked at Granny, Swami ने दादी माँ की ओर देखा। हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, एक क्षण के लिए हिचकिचाया स्वामी वहाँ जाने से पिता के पीछे। And followed his father into the office room, और फिर अपने पिता के पीछे पीछे चला गया ऑफिस रूम में। ऑन द वे, रास्ते में, he threw a look of appeal at his mother, उसने रास्ते में अपनी माँ की ओर देखा निवेदन करते हुए। एंड she said, और वो बोली उसकी माँ, why do you take him to the office room, तुम उसको ऑफिस वाले कमरे में क्यों ले जाते हो? He can sleep, he can sleep in the hall I think, मैं सोच ये हॉल में ही सो जाएगा, इसको मैं ऑफिस वाले रूम में क्यों ले जाते हो? He can sleep in the hall I think, मैं सोचती हूँ हॉल में ही सो जाएगा। I don't think so, मैं नहीं सोचता ऐसा, सेड फादर, उसके पिता बोले। And Swami slunk behind him with bowed head, और स्वामी स्लंक चुपचाप उसके पीछे पीछे चल दिए अपने पिता के, विद बोड हेड, सिर झुका करके। तो यहाँ तक हमारा पार्ट वन रहेगा। लेट मी से हम पढ़ेंगे पार्ट सेकंड, लेट मी से पार्ट सेकंड रहेगा हमारा। बने रहिए आप अपने English गुरु उमेश चौधरी के साथ। YouTube channel English by Umesh Guru को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में से अपनी बुक रेनबो पढ़िए, लेटर राइटिंग भी वहां पर है। ये सारी चीजें आपको कक्षा दस वाले फॉर्मेट में मिल जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ बने रहे। पार्ट टू में मिलेंगे। धन्यवाद।